एक बार एक बहुत बड़ा बिजनस्मेन एक छोटे से गाउं में जाता है उसका प्लान होता है कि उस गाउं में एक फैक्टरी लगानी है वो एक ऐसी जगे तक कहुच जाता है जहां पर उसके सामने नदी होती है और उसके सामने गाउं होता है अब उसके पास में दो आप्शन्स होते हैं एक कि वो सड़त के रास्ते से घूम करके उस गाउं तक पहुँचे जिसमें करीब करीब आठ घंटे लगीगी क्योंकि डिरेक कोई रास्ता नहीं है वहां तक पहुँचने का दूसरा के सिरफ 20 मिनिट में एक नाव में बैठ करके उस नदी को पार करके उस गाउं तर पहुच जाए तो अपना टाइम बचाने के लिए उसने उस नाव में बैठने का डिसीजन लिया वो नाव महती छोटी सी थी जिसमें एक तरफ एक आद्मी बैठा था जो कि नाव चला रहा था और दूसरी तरफ ये बिजनसमेन बैठा हुआ है तो नाव में बैठने के थोड़ी दिर बाद उस बिजनसमेन ने उस नाव वाले से पूछा तो नाव वाले ने बड़े भोलेपन से कहा हाज जोड़ करके नहीं साब मुझे नहीं पता कौन है तो बिजनसमेन बोला अरे तू अखवार नहीं पढ़ता है क्या हर दूसरे दिन मेरी फोटो आती है अखवार में तो नावाला बोला अरे साब मुझे कहां पढ़ना लिखना आता है मैं बहुत छोटा सा था जब मेरे पिताजी गुजर गए थे तो अपने परिवार का ध्यान रखने के लिए मैं बच्पन सही काम में लग गया और तभी मेरा स्कूल छूट गया ये सुन करके उस बिजनसमेन ने उसका मजाख उड़ाते हूँ इसको कहा तुझे पढ़ना लिखना तक नहीं आता है ऐसी जिंदगी का क्या फाइदा ये सुन करके उस नावाले को बुरा तो लगा लेकिन उसने कुछ नहीं कहा थोड़ी देर बाद वो बिजनसमेन उस नावाले से बोला अभी कुछी दिन बाद ये जो सामने तू जमीन देख रहा है यहाँ पर मेरी एक बहुत बड़ी फैक्टरी होगी जहाँ पर हमारे ब्रैंड की मिल्रल वाटर की बॉटल्स बनेगी उस नावाले को बात समय नहीं आई उसने का क्या बनेगा साथ तो बिजनसमेन थोड़ा सा इरिटेट हो करके बोला क्या हमारे यहाँ पर पानी की बोतले बनेगी जो तेरे गाउं में नहीं बिखेगी लेकि शहरों में बहुत बिखती है अरे कभी तो शहर गया होगो तो तुम्हें देखी होगी पानी की बोतले रखे होती है दुकानों पर फिरो नावाला बोला अरे साप मुझे कैसे पता होगा मैं तो कभी इस गाउं से बाहर गया ही फिरो बिजनसमेन उसके लगया है उसके बाहर ऩक नहीं गया तुझे पता ही नहीं कि शहर क्या होता है अरे ऐसी जिन्दगी का क्या फाइदा है उसकी ये बात सुन करके उस नाव वाले को सच में लगने लगा कि मेरी जिन्दगी शायद किसी काम की नहीं है अपनी इस सोच की वज़े से उसका नाव से ध्यान हटा और तब ही नाव की टक्कर हो गई एक बड़े से पक्ता से जिसकी वज़े से नाव में पानी भरने लगा और नाव डूगने लगी उस जगे पर पानी बहुत ही गहरा था और किनारा दूर था नाव वाले को समझ आगी है कि अब इस नाव को बचाने का कोई तरीका नहीं है और वो अपनी जान बचाने के लिए नदी में छलांग मारने ही वाला था तब ही उसनो उस बिजनसमेंट से पूछा साहब आपको तैरना तो आता है ना तो बिजनसमेंट घपरा करके बोला ऐसा क्यों पूछ रहे हूं मुझे तैरना नहीं आता है उसकी ये बात सुन करके नाव वाले को हसी आगे और वो बोला अरे साहब आपको तैरना तक नहीं आता है ऐसी जिन्दगी का क्या फाइदा ये सुन करके उस बिजनसमेंट को अपनी गलती का एसास हुआ और वो हाथ जोड़ करके उस नाव वाले से बोला तुम जो कहोगे मैं तुमें दूँगा बस मेरी जान बचाना तो उस नाव वाले ने बोला अरे साहब आप घबराओ नहीं मुझे सिर्फ तैरना नहीं आता है मुझे डूपते हैं लोगों को बचाना भी आता है आप मुझे कसके पकड़ लो मैं आपको कुछ नहीं होने दूँगा और फिर उस नाव वाले ने ना सिर्फ अपनी बलकि उस बिजनसमें की भी जान बचाई तो इस कहानी से हमें बहुत बड़ी सीख ले सकते है कि हमें जिन्दगी में कभी भी किसी कभी मजाक नहीं उडाना चाहिए या उसको अपने से कम नहीं समझना चाहिए क्योंकि हमें नहीं पता कि हमें कब, कहा, कैसे, किस की जुरत पढ़ जाए